Hello everyone, welcome back to my kitchen. आज की मेरी रेसिपी बहुत ही डिफरेंट और इंटरेस्टिंग है और ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है, क्योंकि आज हम बना रहे हैं चीज़ी कॉर्न और इस चीज़ी कॉर्न को बनाएंगे हम लेफ्ट ओवर चपाती से और ये न्यूट्रिशियस से भी भरी है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। मुझे बहुत अच्छा लगेगा जब आप इसे ट्राई करेंगे। और इस टेस्टी डिलीशियस स्नैक की रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर में सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कर दें और अब जो बेल बटन आएगा उस पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी न्यू रेसिपीज़ की अपडेट्स आप तक मिलती रहें। तो सबसे पहले हम लेंगे एक पैन, इसमें डालेंगे हम दो टीस्पून ऑयल। तो बहुत कम ऑयल का यूज़ करेंगे हम यहाँ पे। और जब तक ऑयल गर्म होता है तब तक आप देख लीजिए इंग्रेडिएंट। तो तेल के अच्छे से गर्म होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे ये बारीक कटी हुई हरी मिर्च। और अगर आप कम तीखा खाना पसंद करें तो आप इस हरी मिर्च को अवॉइड भी कर सकते हैं। और डालेंगे अब हम इसमें चॉप्ड किया हुआ गार्लिक। और अब डाला है मैंने इसमें जीरा। और इन सबको डालने के बाद हम इसे एक मिनट तक लो फ्लेम पर सौटे करेंगे ताकि इनका फ्लेवर ऑयल में आ जाए। और अब डाल देंगे हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज। और प्याज को डालने के बाद हम इसे दो से तीन मिनट तक प्याज का कच्चापन दूर होने तक फ्राई करेंगे। और फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है। तो प्याज फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई पत्ता गोभी। और पत्ता गोभी डालने के बाद हम इसे एक मिनट तक सौटे करेंगे। तो इसे हम लगातार चलाते हुए सौटे करेंगे। और अब डाल देंगे हम इसमें बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। और शिमला मिर्च डालने के बाद हम इसे दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। शिमला मिर्च को सौटे करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो आप अपने स्वादानुसार नमक डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा कम ही नमक डालना चाहूँगी क्योंकि हम जो चीज़ डालेंगे वो भी सोल्टी होती है। और अब डालेंगे हम इटालियन सीजनिंग। इटालियन सीजनिंग डालने से ये जो चीज़ी कॉर्न है और भी टेस्टी बन जाएंगे। और अब डालेंगे हम इसमें थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए चिली फ्लेक्स। और चिली फ्लेक्स डालने के बाद हम इस सबको मिक्स कर देंगे। यहाँ पे हमें सब्जियों को कच्चापन दूर होने तक ही पकाना है।
ये एक ब्रेकफास्ट रेसिपी भी हो सकती है, आप इसे शाम के टाइम भी सर्व कर सकते हैं। तो इसकी खास बात यह है कि आप इसकी तैयारी पहले से ही करके रख सकते हैं और जब भी इसे सर्व करना हो आप इसे तुरंत फ्राई कीजिए और सर्व कीजिए। तो सारे स्पाइसेस अच्छे से मिक्स हो गए हैं, तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो कॉर्न की फीलिंग तैयार हो चुकी है। अब हम बनाएंगे कॉर्न। तो मैंने यहाँ पे लेफ़्ट ओवर चपाती ली है, आप चाहें तो फ्रेश चपाती से भी बना सकते हैं। इसके कॉर्न भी हम पहले से बना करके रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ली है एक चपाती, इसे हम बीच में से कट करेंगे। तो मैंने इसे पिज़्ज़ा कटर से बीच में से कट किया है, आप नाइफ से भी कर सकते हैं। और इसका हम वन फोर्थ पार्ट भी कट कर सकते हैं अगर चपाती ज़्यादा बड़ी हो। तो मैंने सेम प्रोसेस से दूसरी चपाती को भी कट कर दिया है। अब चपाती के अंदर जो गैप है इसे हम फिल करेंगे, इसे हम चिपका देंगे, नहीं तो हम जब इसे फ्राई करेंगे तो ये फट जाएगी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे तीन टेबलस्पून मैदा लिया है। इसका हम एक घोल तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पे पानी लिया है और धीरे-धीरे करके हम इसमें पानी डालेंगे और इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे और इसका एक गाढ़ा घोल बना करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए, मैंने घोल बना करके तैयार कर लिया है। इसे हमें ज़्यादा पतला नहीं रखना है वरना चपाती सॉफ्ट हो जाएगी। तो अब हम इसे चपाती के ऊपर लगाएंगे। देखिए, इस तरीके से हम चपाती पे ये मैदे का घोल लगाएंगे और इसे प्रेस कर देंगे ताकि चपाती अच्छे से चिपक जाए। तो अब हम चपाती की कोन बनाएंगे। तो मैंने हाफ चपाती ली है और इस पे हम ग्लू लगा देंगे, यानी कि मैदे के घोल से हम इसे चिपका देंगे और इसे हम कोन की शेप में बना लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से फोल्ड करते हुए हम इसे कोन शेप दे देंगे। इसे बिल्कुल अच्छे से चिपकाना है, ये खुले ना बिल्कुल भी। तो इसे हम थोड़ी सी देर हवा में रखेंगे या ऐसे ही रखेंगे तो ये सूख करके तैयार हो जाएगी। तो मैंने एक कोन को बना करके तैयार कर लिया है, इसे हम साइड में रख देते हैं। अब मैंने चपाती का वन फोर्थ पार्ट किया है और इसकी भी मैं आपको कोन बना करके दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से हम इसे चिपका लेंगे।
इसकी कॉर्न बनाना बहुत ही इजी है। आप इस कॉर्न को पहले से ही बना करके रख सकते हैं। तो एक साइड हम मैदे का ये घोल लगाएंगे और इसे प्रेस कर देंगे और ये कॉर्न बन करके तैयार हो जाएगी। नीचे से भी हम इसे चिपका देंगे और ऊपर से भी इस तरीके से चिपका देंगे ताकि ये बिल्कुल भी ना खुले। तो सारी कॉर्न को बना करके मैंने तैयार कर लिया है। तो कॉर्न बन करके तैयार है और हमारा जो फीलिंग का मिक्सचर है वो भी ठंडा हो चुका है। तो अब हम इस मिक्सचर में मिलाएंगे चीज़। तो मैंने यहाँ पे दो टेबलस्पून प्रोसेस चीज़ ली है ग्रेट की हुई, और तीन टेबलस्पून मैंने यहाँ पे पनीर लिया है। ये पनीर घर का बना हुआ है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इस मिक्सचर को कॉर्न में फिल करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कॉर्न लिया है और ये जो फिलिंग है वो हम इस कॉर्न में डाल देंगे। ये देखिए, स्पून से हम दबाते हुए हम फिलिंग को डालेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हम पूरा मिक्सचर इस कॉर्न में भर देंगे। और सेम प्रोसेस से मैंने दूसरी कॉर्न को भी तैयार किया है और इस तरीके से हम सारे कॉर्न को फिल करके तैयार कर लेंगे। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने तेल को गर्म कर लिया है और ये जो मैदे का घोल है इसमें हम कॉर्न को डिप करेंगे। तो ये देखिए, हमने जो मैदे का घोल बनाया था इस घोल में हम कॉर्न को डिप करेंगे और इसे अच्छे से सील कर लेंगे ताकि इसमें जो वेजेज है वो बाहर ना निकले। और इसे हम सील करने के बाद ऑयल में डाल देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम इसे ऑयल में डाल देंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। अब हम इन्हें क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पर। फ्लेम को हमें बिल्कुल भी हाई नहीं करना है। अगर हम हाई फ्लेम पे इन कॉर्न को फ्राई करेंगे तो ये अंदर से कच्ची रह जाएगी। तो एक एक करके मैं सारी कॉर्न को फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो एक साथ भी डाल सकते हैं। ये देखिए कितनी क्रिस्पी बनी है ये। तो ये सारी कॉर्न बन कर के तैयार हो चुकी है। ये देखिए, अब हम इसे और भी डिलीशियस और टेस्टी बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया है टमाटो केचप और ये नमकीन सेव। आप चाहे तो मेयोनीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक कॉर्न लिया है। इस कॉर्न को पहले हम टमाटो केचप में डिप करेंगे और अब हम इस पे लगा देंगे ये सेव। तो ये देखिए, ये कॉर्न देखने में भी अट्रैक्टिव हो गया और खाने में तो टेस्टी है ही। तो इस तरीके से मैं दूसरी कॉर्न को भी तैयार कर रही हूँ और सारी कॉर्न को इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। आप इन कॉर्न को मेयोनीज़ में भी डिप करके तैयार कर सकते हैं।
तो ये स्पाइसी और डिलीशियस चपाती कॉर्न बन कर के तैयार हैं। तो आज मैंने लेफ़्ट ओवर चपाती के साथ एक टेस्टी स्नैक बनाने की कोशिश की है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी और बच्चों को तो ये बहुत ही अच्छी लगती है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इन्हें गर्मा गर्म सर्व कीजिए और रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और जब भी आप इसे ट्राई करें, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो ऐसी ही डिफरेंट और टेस्टी रेसिपीज़ मैं लाती रहूँगी। तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कर दें और जो बेल बटन आएगा उस पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी न्यू रेसिपीज़ के अपडेट्स आपको मिलती रहें। Thank you for watching.